तो आज के हमारी इस ओन्लाइन क्लास में हम इवेंट माइक में पर प्रगामिंग और पिक्चर आटोमेशन दो हम एक सांथ करने वाले हैं और मैं करना क्या चाहता हूं जमस्ली जी है मैं इसको एक्सल के थूप किया है पर उसको बीवी के थूप में रहा है जैसे कि मेरे पास एक sheet में data है दूश्रे sheet में images है तीसरे sheet में मैं यहां पे अपना raw number में डालता हूं तो we look up की method से हमारा यहां पे detail आ जाता है और picture look up की method से जो एक्छल का part है हम यहां पे photo आ जाता है देख रहे हमके, चेंज हो रहा है, बड़ एक photo save का है, फोटो save इसी file में है, यहां पर, तो च्रो इस सी आज आता है, बड़ माल जीए कि मेरा photo save हो एक particular drive में, एक folder के अंदर, roll number के हिसाब से, मैं एक new folder बनाता हूँ, उसका नाम मैं photo रखता हूँ, और मैं इस प्लिक करके, मैं इसके फोटो सेफ कर देखता हूँ तो प्रॉलम समिल में आगया आपको यस सर अधीज जी आपी का नाम देखता हूँ कुछ इमेज फोटो मिल जाएंगे आपके नहीं इसी और के मिल जाएंगे अभी सी फोटो को मैं सेफ इमेज एज कर देखता हूँ इसमेज फोटो का हाँ फोटो और उसके रॉल नमबर के साफ से तो यह नमबर वान सेफ हो गया सेफ एज नमबर टू हमने सेफ कर दिया सेफ एज नमबर ठी सब्सक्रण्ट कुस वलने एंग सिर अधिन पांच कर लदें कमसे नहीं इक पांच कर लेटें कमसे नहीं इसा और इमेंटे जो हो सकते हैं लाखों में हो सकते हैं जो हमने इससे किया है पिक्चर लुकप से किया है और पिक्चर लुकप से ना करके मैं करना चाहता हूं इससे अपना एकसल का जो वी वे का पार्ट उससे सबसे के लिए डेवलप और टाइम में जाना होगा इंसर्ट और ए आपको फार्म कंट्रोल में यहां आपको इमेज का देखेगा इमेज को सेलेक किजिए और जिस साइज का इमेज आपको चाहिए उस साइज का यहां पे आप ज्रॉख कर हो गया उसके बाद सीट का नाम चेंज करना है तो चेंज करनेजिए जैसे मैं आपर PIC करता हूँ और जाता हूँ व्यू कोड में तो हमें क्या चाहिए हमें चाहिए जब मैं इस पर चेंज करूं तो चले तो हमने यहाँ पर वर्कशीट स्लेक्शन चेंज के जगाँ पर हम चेंज लेते हैं यहाँ पर हमें कंडीशन देना हुआ कि चेंज हमारा C3 में होना चाहिए तो कंडीशन होगा कि इफ अब जहां चेंज हो रहा है वो टार्गेट है यहाँ तो टार्गेट के जगाँ पर कुछ भी कर सकते हैं वॉर्डू डॉट अद्रा संद्रा इंद्रू अध्रात इपए रहते हैं कि चेंज हुआ उपर गड़ने के शाचीर क्वामत में हमने दे दिया C3 cm3 सब्सक्राइब आन दिया सब्सक्राइब गर वागे रहते हैं यहां पर क्या करना है अब मुझे जो हमारा पिक्चर है उसका ड्राइव पास लेना होंगा यहां पर हमें देना है कौन से सीट में हमारा है या इसी सीट वारा है सीट वारा इमेज वारा है और यहां पर फाइल नेम में यहां पर हमारा रेंज कुन सा है C4 फाइल का नेम तो रॉल नम्र का प्वाइटिंग है ना C4 .value और फिर अपरसेंट .jpg यह तो दिना ही परेगा . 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 टेखो लिए खेज़र टेजन में दाइ्ट के शीवर संव अगाश्म एफर संव अगाश्म लेकिन तब क्या होगा जब यहां मैं 6 कर दो I am not found आ गया रहा यहां पर हम DIL function लेंगी यहां पर करता हूं है दें F1 as a string पर कि मैं यहां पर error handling भी देशाखता हूं है कि नीच और भी data हुआ होगा वहां पर error हुआ दिखकत हुजाएगा तो मैं यहां पर देता हूं F1 equal to F1 equal to F1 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 F2 F1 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 इस अफिन नॉट इक्वल टू ब्लांक ग्यांक एंचले एल्स स्थियुम्स को लिफ देना होते हैं लेकिन ऐसे ने इसके लिए मैं काम आउट करेंगे इसके लिफ प्लेट को जाएंगे झाल झाल ऐख को छेट यह प्कूला झाल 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 लोकेशन में निपी के लाम से जे पीजिए तो यहां पे एल्स में हमें कर दिया कर दिया कि अगर गर अगर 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 तरकेश हम लेते तो अने पर लिएट की जरूरत नहीं दून से में अगर करते हैं क्या है तर्गेट एड्रेस जो लिया है अपने उसी पर्टिकुलर से अगर चेंज करते हैं अब्स Mint तो वह अने बुभी की जैसे ही काम करता है जैसे की प्र्टिकुलर सेयल में चलना स्थाण टार्गेट के मतलब वह जहां पे चेंज हुहा है करते हैं यहां पर डिफाइन हो गया टार्गेट एज रेंज तो टार्गेट से कौन सा रेंज देट हुआ जहां हो रहा है हमने बोल दिया कि वह सकता है कि कुछ लोग यहां भी चेंज कर देना हमने यहां पर कंडिशन दिया कि अगर टार्गेट का एड़ने सी थ्री है तो अभी सब चलेगा अधरबाइज नहीं चलेगा तो भी आप इसी के अंदर रख लें तो भी बेटर है करो कि भाइज जो फाइल दून रहे हैं और रहत होगा तो डिया यार इसके उपर फाइल का नाम डाल देगा अगर नहीं हुआ तो ब्लांग देगा फिर चेक करेगा था ब्लांग तो नहीं अगर नॉट इक्वल टू ब्लांग है तो फिर इस पास को पास बनाओ जो रॉल नंबर है उसकी इसाफ से पाथ बनाओ आप पिक्चर को लोड करो नहीं ऐसे की ऊपर ब्लैंक स्टोर हुआ है इसका मतलब कि पिक्चर अबलेबल नहीं है इस फॉल्डर में तो यहां पे नो पिक्चर वाला जो पिक्चर है उसको शूब करो किसी और को डाउट है नो सर्थ पती जी आपको नहीं सर्थ समझ गया विक्की जी इस सर्थ डाउट नहीं सर्थ तो अब बात हुई कि जैसे कि हमने इसको यहां पी किया ऐसे इसको यूदल फॉर्म पे भी कर सकते हैं तो कोई भी पिक्चर फो आपको ले के आना है उस पिक्चर के उंकर वी प्रगामिंग के साथ लाना है एक हो गया कि नॉर्मल की पिक्चर आप इंसर्ट करते हैं। वो इंसर्ट करें। तुछा होता है कि पिक्चर आपके डेता का विक्चर है। उसको लेकर आना है तो आपका अबजेक्ट की धू हो जाता है। ठीक है? ख्लियर है? यह चीज़े यहां पर है। तो इसके लिए हमने यहां पर event micro programming की तो event micro programming से मैंने दो तीर एमपल आपको दे चुका हूं सीद के ऊपर और लास्ट टाइम मैंने आपको कोई अप्टीबर टेवल से लेते प्रोजेक्ट दिया तो क्या होगा उसको भी का लीजिये करें तो इसके बाद हम बारेंगे आगे आगे की चीज़ के ऊपर जहां हम डू लूप बाई लूप रेइच लूप साय लूप को अच्छे ज़र प्रैक्टिस करेंगे तो हमने सीखा है तो पूछ लेगे